हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Redmi 9 Power के वाईफाई कॉलिंग के बारे में कि कैसे आप लोग अपने फ़ोन में वाईफाई कॉलिंग को यूज़ करेंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करें, आप लोग सेटिंग्स ओपन करें, उसके बाद SIM card and mobile network पे क्लिक करें और सिम कार्ड पे क्लिक करेंगे तो वहीं पे आप लोगों को वाईफाई कॉलिंग का फीचर मिलेगा। माफ़ करना, अभी हम सिम कार्ड को यूज़ नहीं करें तो ये ऑप्शन अभी डिसेबल है हमारे लिए, बट आप लोग सिम कार्ड पे क्लिक करेंगे वहीं पे आप लोग को बॉटम में जो है वाईफाई कॉलिंग मिलेगा, उस पर क्लिक करके वाईफाई कॉलिंग को सिंपली ऑन कर देना है आप लोग को। जैसे ही वाईफाई कॉलिंग ऑन करेंगे और आप लोग ने अगर अपने फ़ोन में वाईफाई कनेक्ट कर लिया है तो ऊपर में हमें स्टेटस बार में वाईफाई कॉलिंग का सिंबल भी नजर आएगा और हम फ़ोन, फ़ोन मैनेजर पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे जो कॉल मिल रहा है ना, इस पर वाईफाई का सिंबल भी आएगा और यहाँ से हम वाईफाई कॉलिंग कर सकते हैं। अब देखिए, वाईफाई कॉलिंग भी कर सकते, वाईफाई कॉल रिसीव भी कर सकते हैं। काफ़ी सारे लोगों का ये भी डाउट रहेगा कि उसमें वाईफाई कॉलिंग करेंगे तो नंबर कौन सा जाएगा। देखिए, नंबर आप लोग का सिम कार्ड का ही जाता है, बस चेंजेस क्या होता है, यहाँ पे सिग्नल चेंज हो जाता है। नेटवर्क वगैरह नहीं भी रहा है आप लोग के आ, सिम कार्ड में तो भी आप लोग वाईफाई के जरिए सेटअप कर सकते हैं। ओके, कोई भी डाउट रहता है आप लोग हमें कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.